गुड मॉर्णिंग एबरिवान कैसे आप सब आई होफ अच्छे होंगे और सभी की गुड मॉर्णिंग हो गई होगी और मेरे भी गूड मॉर्णिंग होगी है और आज मैं ब्लॉगिंग कर रही हूँ तो सुस्राल में जो बहु है उनका दिन कैसा चाहता है गल्स का तो वो मैं आज आपको दिखाऊंगी और चेश्ट में भी सोके उठी हूँ और मेरे साथ ये भी मेरी उठ गई है डॉल छोटी सी तो इंसे भी मिल लीजिए और बस भी मैं फ्रैस हूँ उसके बाद आंगे में ड्रेस चेंज करूंगे जबी मैं जशना के आई और तो साड़ी वेगर भी ली हो जाती है इसलिए नहीं से ही कप्रे पहने है तो चलिए पूजा करते हैं तो यहां पे पूजा मैंने कर लिया गाईस तो बस यह है मेरे गनेश भवान और लच्वी माता और इनके पास में य जिनकी में पूजा करती हूं बड़े शोपा लच्वी माता चलिए पूजा हो गई है आगे चलते हैं ब्लॉगिंग करते हैं कि यह मेरी चाय बॉइल हो चुकी है एक साइड मैंने रख दिया है दूप बॉइल होने के लिए और नास्ता मेरा तयार हो गया है तो तो गाईज यह नास्ते में ब्रेड में ने बिनाई जल्दी से और यह चाय लोग इसी तरह ग्लास में पीते हैं और यह वह वाली मेरे ग है गाइस हम लोग नास्ता कर चुके हैं और अब जा रही हूं रेडी होने के लिए क्योंकि सुबह से ही तयार होना पड़ता है विद्धारी और मेकप करूगी तो चलिए मेकप दिखाते हैं कैसे करना है और नास्ता में कर चुकी हूं ठीक है और आंगी की जो क्लिप थी ना वह मैंने ऐसे करके ले ली थी फोड में मुझे पता ही नहीं थी किसे ले नहीं है तो इसलिए 33 के उसमें चल रही है तो फर्स्ट ब्लॉग है मिस्टेक तो होगी काईस अब मैं जा रही हूं ने पॉलिश लगाने और रेडी होने के लिए तो यह मैंने बैंक पहन ली है और पायट भी पहन ली है तो बस अभी मैंने पेल्ट लगाऊंगी और अपने हैंड पे भी लगाऊंगी नहीं लगा हुआ है तो आज मैं आपको बताऊंगी कि यह जो नियूली मेरीड गर्स है वो अपना पूरा वबर ओल मेकप कैसे करती है उसमें मैं पूरा बताऊंगी पहले आपको जोल्री बेर कर लेनी है जो मैंने कर ली है और अभी में नेल पेंट लगाँगे नेल पेंट वैसे तो रेल लगाना चाहिए बड़ देख अब आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बताईएगा कमेंट करके तो इस तरह से भी मैं लगा लूँगी स्काइब ब्लू कलर है इसका और इसमें पताने कैसा दिख रहा है अलब हलका सा ग्रीनी शेड में है कुछ ऐसा है तो बस जश्ट में लगा लूँग और मेरा वो कोई भी वि रिक्वेस्टिड वीडियो भी है बहुत लोगों ने इसी नेल पेंट के उपर बदाया था पैर दिखाने के लिए रंगाने के लिए तो वह भी हो जाएगी एंड यह बोला था कि पूरा डे आप दिखाईए कैसे क्या करना है वह भी हो जाएगा और पाइल कलेक्शन भी आ रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट जो थी वह पूरी हो जाए बताईएगा पूरी हो पाहिए या नहीं तो बस चलिए लगा लोगा है अल्मोस्ट अब इसको ड्राय होने देते हैं और बैंकल्स हैं वह मैंने मल्टी कलर की पैनी है क्योंकि बैसे मैं चूड़ा पैंती बट मैंने कहां मल्टी कलर की पैंती मुझे अच्छी लग रही थे आप लोग प्रताईएगा क्याती लग रही है और यह वाली चूड़ी मेरी सासुमा ने मुझे दिलाई थी तो मैंने का यही मैं पैंन लेती हूं आप लोग बताईएगा अच्छी है भी महावर लगाते हैं तो अली जस्ट आवास तुनने है तो बस अभी अब मैं करूंगी अपने फेस का में कोवर्स मैं इसलिए दिखा रहे हूं कि आपको जो आवाज है वो स्लाइंड है तो गाइज यहां पर मैं अभी बस अपना फेस का मेक अप करने वाली हूं तो सबसे पहले आपे मैं लगारी टोनर अच्छे से इसको अप्लाइ कर लिया है इसको मैं ड्राइ होने दूंगी उसके पास फिर मैं और भी चीज अप्लाइ करूंगी और यह है गुडवाइप्स का रोज ग्लो टोनर बहुत अच्छा टोनर है अगरने यहां पर मैं मैं करने नीओ-ली मैरेट गर्स यलफ अपना घर पे मैक अप कैसे करें वह मैं मतलब काम कभी करना है मैं कभी करना है तो यहां पर मैं बहुत कम छुटी छुटी क्लिप लूंगी अगर आपको पूरा डिटेल में देखना है तो मेरे चैनल पे जाएं और वहां पर बहुत सारी मेकप के वीडियो हैं आप देख सकते हैं एंड इस वीडियो में व्लागिंग कर रहे हैं तो मैं बहुत ठड़ा धुद्ध करूंगा तो बस जहां पर आपको पसीना वगएर आता है और पूरे फेस पर वैसे लगाना जिसे आपको मैकप है वह बहुत टाइम तक आपके फेस पर रहेगा और आप देखिएगा भी इसको अप्लाइब करना यह है प्राइमर ब्रॉर रदन का इसके बाद आपको लगाना फांडेशन फां बहुत कम मैंने क्वांटिटी लिए है और बहुत अच्छा फांडेशन है आप अगर लेना चाहें तो ले सकते हैं और लिंक मैं दे दूंगी प्रोडक्ट की और भी मेरे वीडियो है उनमें भी लिंक है आप जाक्ते चेक आउट कर सकते हैं जाइस इसको अच्छे से ब्लै है तो वहां पर आप और तो इसको कि एपलाई कर सकते हैं बहुत सा में एक यह और डेली का मेरे कर रहे हूँ हूअ और कंटोरिंग आप कर भी सकते हैं और ओ इसे कंटोरी तो ने START हैं कि आप गर में रहना है और अब तो मुझे खाना और मीं बनाना बस अच्छा लिखना है इसलिए आपको मेकप चो एक रचे प्रोडक्ट से करना है तो बस जहां पर ब्लेंड हो गया आप देख रहो कितने अच्छे से ब्लेंड हो गया है और यह जो कंसीलर है यह आई एमस्टर डेम का और इसका सेड है 9 तो अगर आप लेना चाहने हैं काफ होते हैं तो नोस पर करूंगी है किसी क्योंकि मेरी जो नोस है ना वाइस वह बहुत ज्यादा मोटी है बस बहुत हरकी है और इसको भी आपको ब्लेंड करने ना है अब आपको लगाना है कॉमपैक पाउडर तो सबसे पहले आपको लगाना है अपने आइलिट पर जिससे आपकी आइलिट सेट हो जाए जो आपने कंसीलर लगाया है पर इसके बाद पिर आपको पूरे फेस पर अपने अच्छे सेश को अप्लाई कर लेना है और यह कॉमपैक है एडियस का उसके बाद मैं हलका सा ब्लशर रिंस करूंगी तो वहां के यह मैं कि बहुत हलका सा जो मैं लगाऊंगी वही मैं अप्लाई कर रही हूं कि इससे क्या हो आपका यह बिल्कुल भी मैरिट नहीं होगा और एकदम ऐसा नहीं लगेगा कैसा एकदम नेचरल वाला ब्रस लगेगा देखिया थोड़े जल्दी करना है नहीं तो फिर यह ड्राइव हो जाता है लिपशीड है इसलिए लिपकिट वाली तो यह वाली ट्रिक आप ज़रूर एपलाई कीजिएगा इससे आपका फ्लेश बिल्कुल भी इधर का उधर नहीं होगा वहीं पर बना रहेगा बहुत हलका सा किया है मैंने अब देख रहे हो अभी हम लोग करेंगे आइस मेकप तो सबसे पहले आपको अपनी अब्रोस को क्लीन करना है और एक स्पूली की हेल्प से उनको कॉम करना जिससे जो भी उसमें मैकप प्रॉडक्ट फाउंडेशन या कंसीलर है निकल जाएगा उसके बाद पिर मै मेरी थ्रेडिंग हो गई है बट लॉग डाउन अभी मैं नहीं जा सकती हूं बहार इसलिए है पैंसे मैंने इनकी शेप दी है और एक ब्रस के हल्प से इनको फिलप करूंगी एक ब्लैक कलर के आईसेड़ों से आपके अगर ब्लैक हैं तो आप ब्लैक आइसेड़ों ले सकत सब्सक्राइब करें लिए बहुत जड़ा गर्मी है और बस हो गई फिल अब्रो हो गई हमनों की कम्प्लीट उसके बाद आईस मेकप मैं बहुत बेसिक सा करूंगी आपको फ्लपिंग ब्रस लेना है और आप जैसे तो रैडी कलर चूस कर रही हूं मैं और आप ड्रेस के अ हैं अगर ब्रस नहीं है और ब्रसचित पर सकते हैं दुबर कूं मैं अच्छे से अपनी दोनों इडिट पर iPhone magic ऑым Yanoi जैन आप चाहें तो कि दोनों आइज में ऐसी में अप्लाई कर लूँगी इन कुछ इस तरह से और फिट से में क्रीज लैन में हलका सा रेट कलर ले जाके उसके ऊपर अप्लाई कर दूँगी जो आइलिट पे किया था इस तरह से पूरे आइस में कवर करना है आप चाहें तो आउटर यह जो मतलब आइस की नीचे भी कर सकते हैं जाइस अगर आपकी आइस छोटी है तो आप इस तरह से जरूर करेंगा जिससे जो है ना आपकी आइस है वह बीग लगेंगी और लुक जो है वह अच्छा आएगा और सश्राजन सब कहेंगे बिल्या माई बहुत अच्छा मेंकप करना आता है तो बस इस तरह से आपको जाइस तरह से अब मैं लगाँगी लाइनर लाइनर है वुड़ा भी उसी का और लाइनर में थोड़ा से ठीक लगाँगी क्योंकि मैं आप फेक लैसे नहीं लगाँगी तो कुछ इस तरह से स्टार्ट करना है आपको और लाइनर हमेशा आप छोटी छोटी लाइन ड्रॉ करके लगाएं उससे क्या है आपका लाइनर जो है न वो विल्कुल भी खराब नहीं होगा और जैसी आप शेप देना चाहते हैं वही आएगी गाईस ठीक है हमें कोई भी विंग लाइन भी नहीं निकालूंगी आप देखरें थोड़ा से ठीक लगाए है मैंने और ऐसा ही साइज में भी अप्लाई कर लेते हैं तो देखें आप लाइनर हुगा है जो और इसी को मैं यहां पे अपना थोड़ा सा अलका से ड्रॉ करूंगी यह अप्स इससे बस ठीक तो गाइस यहां पर मैं वाइट का जल अप्लाई कर रही हूं आप ब्लैक भी लगा सकते हैं बहुत हलका सा लगाया है मैंने और यह है एन्वाइवी की पैंसिल काजल इसमें सारे कलर एविलेबिल हैं ब्लैक भी आजाता है अब फटाक से वह लगाते हैं मशकारा मशकारा है वेला बोस्टे बोस्टा जो भी है बोस्टे बहुत अच्छा मशकारा है अब को दखाओ ने आज़ाए तुिन वान है चल यह स्थे लैसे से हम लोग अच्छे से कार्ल करते हैं मशकारा गाइज हो गया है कम्प्लीट उसके बाद मैं बोगन को हाई राइट कर रहे हूँ एक हाई लाइटर की हैट से बहुत ही हलका हलका सा करना है आपको आप देखिया इस में कप अल्मूस्ट डन है आप काजल लगा भी सकते हैं और नहीं भी मैंने आपे नहीं लगाया है काजल इसा लगा आपको बहुत ही जिम्पल है और बहुत ही मतलब जल्दी से करने वाला ये में कप लुक है हाइलैटर जरूल लगाईएगा आप क्योंकि हाइलैटर लगाने से जो ए ना वो नियू यू दुलन जो है वह बहुत चमकती है वैसे भी है नियू दुलन तो चमकती है नियू नियू सब कुछ पहनती है बहुत हलका से लगाया है क्योंकि घर में ही रहना है लाइटिंग की गाइस प्रॉब्लम होती है मैं जानती हूं बड़ मैं क्या करूं पता नहीं क्यूं यह फोन का कैमरा है न तो यह बहुत जल्दी से कैश नहीं कर पाता इसले लाइट की प्रॉब्लम हो जाती है आएंगे लिपशेड तो लिपशेड यहां पर मैं डार्क पिंक कलर की अप्लाई कर रही हूं इस तरह से लगाने से आपको बेस मिल जाता है या फिर आप आउटलाइन कर लिजिए गाइस ठीक है अब आप इसको जितना भी कबरब करना चाहते हैं वैसे वन कोट करना चाहिए उससे आपकी जो लिपशेड है वो लॉंग लास्टिंग रहती है और काफी टाइन तक आपके लिपशेड पर रहती है एंड बिल्कुल भी जगह जगह से होता न निकल जाती है वैसा नहीं होता ह और आप हो सके तर डार्क ही लिपशेड लगाएगा अच्छी लगेगी अगा लिपशेड होगा और आप लिपशेड लगाएगा ड्राइवाली वह आपकी बिल्कुल भी मेल्ट नहीं होगी और मैंने हुड़ा ब्यूटी के यहां पर लगाई थी और अब मैं लगाने हूं थी तो बिंदी मुझे भील्कुल मैचिंग की लगाऊं तो औरेंज साड़ी पेनी है बर्त मैं लिपशेड की मैचिंग की लगाऊंगी यहां पर पिंक लगाऊंगी अन्ड का ही बिल्कुल अभी नियू है देखते हैं पहले कैसी लगती है यह तो फिर मैं बहुत छोटी ची लगाऊंगी कैसी लग रही है गाइस जदा बड़ी लग रही है अबम्लुक लगाएंगी लगाएस जदू जब तो यह लग्या सिंदूर अभी को लगाना बहुत जुरूरी है बहुत इंपोर्टेंट है ऐसे ही आप फुल लगाएगा जैसे मैंने लगाना है और चलिए अभी पिर करते हैं हम लों हल्की सी हेस्टाइल क्योंकि अभी पल्लू अगरा लेना है और अभी पैंटिंग उसाड़ी और यह थी मेरी बैंकल्स कलरफुल क्यासा लगा आप लोगों को और मैंने यहां पर यह ना यह आर्टिफीशियर रख लिया है क्योंकि नचरना लगे आप अगर ऐसा मेकप करें तो प्लीज चदूर इस तरह का अभी आप डे वाली जो लाइट है उसमें भी मेरा मेकप देखेंगे यहां पर जो मैंने किया है वो डे लाइट में कैसा लगता है तो नहीं है बिल्कुल भी बेकार लगता बहुत जादा एकदम पोतम-पातम वाला बेस लग रहा है ऐसा नहीं है तो कैसा लगा आप यहां पर आपको दिखाने के लिए ऐसे कर लिए है बस ठीक है चलिए आंगे चलते हैं ब्लॉगिंग देखते हैं आंगे मैं क्या कर पाती हूं भी मैं रील्स व्याइरा भी बनाऊंगी ठीक है तो आगे मिलते हैं इस मेकप लुक का अपने वीडियो पूरा देख लिया है इसके बाद अभी मैं रील्स बना के आई हूं सौर्ट पर बना के आई हूं गाइस तो उसके बाद आप देखिए मेरा जो मेकप है वह बिल्कुल भी मैल्ट नहीं हुआ है और डे की जो लाइट होती है उसमें भी मेकप ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा ओवर लग रहा हो तो मैं इसी एकोर्डिंग करती हूं और यहां पर मैं बैठी हूं यह मेरा आंगन है बहीं पर मैं और मैं बैंगास मुझे बहुत अच्छे लगे यह आज वाले जो मंतिकलर के हैं वह एंड आप मुझे समझ मीं नहीं आप मैं केमले में देखूं कि किधर देखूं कि कोई आप्लिज लाइन बताना के एसा लगा आप 4 अंशली नमसे करेणेनец मीु कुर्णि मैं नहीं चाहिए में बना रे जाए हूं उसका बना जब्ल 200 अब 30 को Millicot 10श कूहिए तो Sबजी बन गये रोटियां मैं बना रहू हूं और यह जैसे ही यहां पर खाना में बना चुकी हूँ और यहां पर करता है सेलड उसमें है ओनियन टोमेटो एंद चिली और ने बनाई थी खीर रही है और पसंद है थोड़ी सी गारी और यहां पर पर बनाया थे छोले इस तरह ऐसे हैं कम वाल बहुत कम और रहे और फोड़ी वाले उस तरह से थीक है और चावल कम पसंद है ज्वेशंट वुल्षावल यह तो आप लोग भी खाई आके सबसे पहले फिर हम लोग खाएं और जो भी दोग मेरी वीडियो देख रहे हैं सबी लोग खा लें खाना बस अब लोग श्टार्ट कर रहे हैं मैं और मेरे वह एक इस अलीम में खाते हैं तो वह भी सी महाएंगे मैं भी खाऊं कि अढ़के। झामे दो चाहिए झाल प्रौ बाल भाहि झाल, झाल पिल पिल में पिल झाल, पिल चाहिए झाल, भी खाय झाल, पिल जो ह्ना झाल, भी जुङ़ो बिल मैं दो फिल इंग, उाल मैंने खानक निश कर दिया है और हमें बहुत ज्यादा थर गई हूँ क्योंकि सुवह से लगी हूँ अब खीर बच्य हुई है और मैं आज बना रहे हूँ जिस दिल अच्छे तितिया है तो इसलिए मैंने थोड़ा सा मीठा और खीर बनाई थी और अच्वी माता की पूजा भी की थी अब अब बनाई होगी और अभी कोरोना चला है तो हम लोग घर पे इसी तरह से खाना खाते हैं और सिंपल सा खाना खाते हैं कोई इतना हाइप आई नहीं है और बस अभी खाना फिनिश होगया अब मेरे अंदर नहीं है कि मेरे साहम तक इसको कंटीनिव करूं तो इस कि आप पाइल पहन के चल के लिखाएं तो ऐसे कैसे में चल के लिखाती इसलिए मैंने पूरा ब्लॉग बनाया जिसमें मैं थोड़ा बहुत वाग भी की हूं अलग से भी क्लिप डाली है अब मैं इसको एड़िट करूं यह भी मुझे नहीं समझ में आरा मैं इसको एड़ि इसलिए सौरी क्योंकि मैंने बहुत कट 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 किया है सबजी बनाई उसका ब्लॉग डाला नहीं और आप मैकप देख रहे हो कि थोड़ा थोड़ा सा मैल्ट हो रहा क्योंकि सुबह का किया हुआ है मैकप और घर्मी में खाना बनाना यह सब कुछ करना फिर भी अभी इतना को सपोर्ट कीजिए और मैं बहुत मैंने कर रहे हैं बहुत जिन से और मेरे चैनल को सायद वन यह होने बाला है अभी दो थी मैंने में हो जाएगा तो प्रस एक है कि एक बन यह होने से पहले मेरा भी चैनल ग्रोव करें और मैं भी अच्छे वीडियो बनाओ और ज़़ा मे करें और मेरे चैनल पर आया जाए उसक》 लिए चाहिता है कि यह उसकी करें जी रहे हैं लाव यह को मैं तक ने तो बातों के लिए बातों के लिए और पस फिर मिलेंगे लेस्ट वीडियो को बहुत सारा प्यार देना और आप किसी को भी शेयर करना चाहें कर सकते हैं एंड मैंने चोटी-चोटी सी वीडियो बनाई है बहुत मैं डालूंगी तो बस इस पर वीडियो को एंड करते हैं फिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो में बाबा एंटेक कियर सभी लोग अपना ख्याल रहिए घर पर रहिए सेफ रहिए बाई